हेलो एवरीवन, हमने ये चैप्टर के टू पैराग्राफ्स पहले पढ़े हैं। चैप्टर है आपका the Rajasthani school of painting. Twelfth class का चैप्टर है ये the Rajasthani school of painting, जिसमें स्कूल मतलब राजस्थानी स्टाइल बताया गया है। अब हम ये थर्ड पैराग्राफ पढ़ रहे हैं। Though separated by short distance the pictorial styles that emerged and evolved in these kingdoms were significantly diverse in terms of either execution, fine or bold, preference of colors, brilliant or gentle, compositional elements, depiction of architecture, figures and nature, modes of narration, affinity for naturalism or had emphasis on extreme mannerism. इसका मतलब इन्होंने क्या बताया है कि छोटी-छोटी दूरी पर अलग-अलग राज्य थे, जैसे कि इन्होंने पहले बताया कौन-कौन से राज्य बताए, कोटा, जयपुर, बीकानेर, किशनगढ़। तो इनका कहने का मतलब क्या है कि जो भी छोटे-छोटे राज्य थे वो थोड़ी-थोड़ी दूरी पर ही थे, और वहाँ पर क्या हुआ, बहुत सारी जो, अ, पेंटिंग्स थी उसके बारे में वहाँ पर बताया गया, उसकी शैली, उसका स्टाइल जो है वो अलग-अलग हो गया। मगर जो भी स्टाइल थे उनमें क्या था, अ, बोल्ड मतलब अच्छे और ठीक रंगों को वरीयता दी गई, यानी उनको प्रेफरेंस दी गई वहाँ पर। और वो कैसे थे, ब्रिलियंट और जर्नल जेंटल, है ना, तो कोमल और शानदार अच्छे रंग उसमें यूज़ किए गए। दूसरा था इसमें कि इन्होंने पेंटिंग के लिम्स, पेंटिंग के तत्वों को इसमें इन्होंने दर्शाया है। कैसे दर्शाया है कि भाई पेंटिंग जो थी उसको सही तरीके से क्या है, उसका कंपोजिशन अच्छा सा किया गया हो, उसकी रचना अच्छे से की गई हो, उसमें ध्यान रखा गया हो, क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखी गई हो, जैसे उसकी वास्तुकला कैसी है, ठीक है, वहाँ पर और वास्त आक यानी क्या उसमें बनाया गया है, आर्किटेक्ट ध्यान रखा गया, उसकी फिगर कैसी है वो ध्यान रखा गया। नेचर मतलब क्या हुआ, प्रकृति, प्रकृति का चित्रण वहाँ पर अच्छे से किया गया, यानी वहाँ पर ग्रीनरी ज़्यादा दिखाई गई। मोड ऑफ नरेशन क्या हुआ कि कैसे उसको तरीका क्या था, वहाँ पे क्या बनाया गया, कैसे बनाया गया, और प्रकृति को ज़्यादा उन्होंने, अ, ध्यान दिया गया, प्रकृति को ज़्यादातर आत्मीयता की गई, एफिनिटी है, आत्मीयता यानी ज़्यादा ध्यान दिया गया प्रकृति के ऊपर, पेड़ पौधे ज़्यादा होने चाहिए, क्या बनाना चाहिए, कुछ चीज़ों पर ज़्यादा जोर दिया गया। किस चीज़ पर ज़्यादा जोर दिया गया उन्होंने, मैनरिज्म। मैनरिज्म मतलब व्यवहार कैसा था, क्या व्यवहार वहाँ पे शो किया गया। तो इन चीज़ों पर वहाँ की जब वो मिनिएचर बना था, जो मिनिएचर थी Rajasthani school of miniature painting, painting जो थी वहाँ पे, उन्होंने उन चीज़ों पर ध्यान दिया ज़्यादा कि वो चित्र कैसे बनाए जाएं, वो पेंटिंग कैसी बनाई जाए, वहाँ पे कलर कैसे किए जाएं, उन कलर, कलर को ध्यान रखा गया।
कैसी रचना हो उसकी, वहाँ पे प्रकृति का ध्यान रखा गया, वहाँ पे पेड़ पौधे ज़्यादा बनाए गए, उन पे इस चीज़ का इन्होंने मैनरिज्म का ध्यान रखा गया। अब नेक्स्ट आता है painting were painted on vessels layered thin sheets of handmade papers glued together to get the desired thickness. इन्होंने बताया कि वासिल्स बनाई गई जो पेंटिंग के लिए, यानी क्या था, लेयर्ड थी। क्या, किस चीज़ की लेयर थी? लेयर क्या होता है? लेयर मतलब जैसे पैटीज़ पर लेयर चढ़ी होती है, अगर आप खाने की चीज़ से उसको देखेंगे, या फिर किसी चीज़ की लेयर हो जाती है, तो उन्होंने क्या किया, उसकी लेयर बनाई। कैसे बनाई? कोई हैंडमेड शीट ली, उस शीट को जितनी लेयर, जितनी थिकनेस उन्हें चाहिए थी, जितनी मोटाई उस पेपर की उन्हें चाहिए थी, उन्होंने उसको ग्लू से, मतलब चिपकाने वाले किसी पदार्थ से उसको इकट्ठा बना दिया, और उसको जितना मोटा उनको चाहिए था वो उनको वासिल्स उन्होंने ले ली। The outline was sketched on vessels in black और brown, followed by colours fixed therein by brief notations और ये क्या है, सैम्पिक और पैचेस। इन्होंने क्या किया है उसको, इन्होंने बताया है कि जो वासल थी उसका जो आउटलाइन थी वो ब्लैक और ब्राउन कलर की रूपरेखा से की गई। उसके बाद उन्होंने उसका नमूना और पैच जो है वो तय किए कि कौन सा नमूना उस पर बनाना है, कौन सा पैच उस पर बनाना है, क्या नोटेशन करनी है, ये तय किए। उसके बाद उन्होंने कौन से आ, बताया इन्होंने, colour pigments were predominantly obtained from minerals and precious metals like gold and silver that were mixed with glue at the binding medium. जैसे अगर हम देखें इस चीज़ को तो देखिए आपने देखा होगा कि घर में पेंट होता है जैसे, है ना, तो पेंट करने के लिए क्या करते हैं, कुछ कलर्स जो हैं वो वाटर डिज़ोल्व होते हैं, मतलब पानी में डिज़ोल्व होकर उसको लगा दिया जाता है, चूने को पानी में डाल देते हैं या फिर डिस्टेम्पर कलर है उसको पानी में भिगोया और वॉल पे लगा देते हैं। मगर कुछ कलर ऐसे होते हैं जैसे कि इनेमल पेंट है, इनेमल पेंट को अगर आप करोगे तो उसको क्या करना है, इनेमल पेंट को ऐसे नहीं लगा पाएंगे, उसमें कोई मीडियम हमें मिक्स करना पड़ेगा लाइक टर्पिन ऑयल या फिर जो ऑयल पेंट्स होते हैं, अगर उसकी पेंटिंग हो रही है, ऑयल पेंट्स की पेंटिंग है, तो ऑयल पेंट के लिए उसको हमें मीडिएटर को मिलाने के लिए हमें क्या करना है, हमें उसको कलर करने के लिए उसको हमें मिक्स करना है किसके साथ, तारपिन के तेल के साथ या मिट्टी तेल के साथ, तो ही हम कलर वो लगा पाएंगे। तो इन्होंने ऐसे ही बताया है मेटल्स लाइक गोल्ड और सिल्वर को अगर हमने किसी पेंटिंग के लिए यूज़ किया है, कोई पेंटिंग हम यूज़ कर रहे हैं, बना रहे हैं, मिनिएचर जो बनाए गए थे उसमें गोल्ड और सिल्वर का वर्क था, तो उसको मिक्स किया गया ग्लू के साथ या कोई बाइंडिंग मीडियम ऐसा लिया गया जिसके साथ उसको मिक्स करके बनाया गया, उसके बाद फिर वो पेंटिंग की गई। ठीक है, अब बारी आती है इसमें इन्होंने क्या-क्या यूज़ किया, जैसे कैमल एंड स्क्यूरल।
Hair were used in brush. तो जो ब्रश थे वो ऐसे नहीं थे कि ब्रश आजकल जैसे कोई हमने ब्रश ले लिया और उससे पेंट कर दिया। उस टाइम पे कैमल यानी ऊँट के बालों से और स्क्विरल मतलब गिलहरी के बालों से वो ब्रश बनाते थे और उससे ही वो होता था। The completion the painting was burnished with an agent to lend in a uniform sheen and applying reflectance. क्या होता था कि हमें कुछ चमक देनी है। सपोज़ हम अगर जैसे मैंने क्लास में बताया कि हम वाटर कलर की कोई पेंटिंग बना रहे हैं और हमें उसको चमकदार बनाना है तो हम क्या करेंगे, एक कौड़ी आती है जिस कौड़ी को हम रब करेंगे, उस वाटर कलर जब हमारा कंप्लीट हो जाएगा, वो सूख जाएगा, उसके ऊपर हम रब करेंगे तो वो शाइनिंग आ जाती है। या फिर कंचे, बच्चे खेलते हैं कंचे है ना, पेबल्स जो गोल पत्थर होते हैं, कंचे होते हैं, उसको हम उस पर रब करेंगे स्मूथ बनाने के लिए तो वो चमकदार बन जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, अब अगर हमें पेंटिंग को, जो पुरानी पेंटिंग थी, जो वॉसिल थी, हमने जो लेयर्ड पेंटिंग बनाई थी, जो थिकनेस थी उसकी, उसको हमें चमकदार बनाने के लिए क्या करना है, उसको हम रब नहीं करेंगे, उसको हम एक शरीन एक एजेंट के साथ उसको जलाएँगे। जलाने के बाद क्या होगा, वो यूनिफॉर्म चमक आ जाएगी उसमें और एक अलग तरीके का एक मटेरियल तैयार हो जाएगा जिससे वो सुंदर और अच्छे तरीके से दिखने लगेगी, यानी वो पेंटिंग अच्छी तरीके से बनने लगेगी। The painting activity was a kind of team work. क्या था, जो पेंटिंग उस टाइम पर बनाई जाती थी वो एक टीम वर्क था, यानी कि कुछ लोगों की टीम होती थी जो उस वर्क को करते थे। Uh, क्या था, विद द मास्टर आर्टिस्ट जो था वो कंपोजिंग एंड डूइंग प्रिलिमिनरी क्या है, प्राइमरी वर्क करता था वो, और ड्राइंग वो बनाते थे, है ना। जो मास्टर होते थे, जो हेड होते थे, वो ये वर्क करते थे। और पीपल्स, पीपल, पीपल कौन था, जो शिष्य थे या जो विद्यार्थी थे और एक्सपर्ट कलर करने वाले थे और जो पोर्ट्रेट बनाने वाले थे, आर्किटेक्चर थे, लैंडस्केप बनाने वाले थे, एनिमल बनाने वाले थे, वो सब अलग अलग थे। तो किसी को कुछ काम था, किसी का कोई वर्क था, तो ये नहीं कि एक ही पेंटिंग एक नहीं बना दी, वो सब लोग अलग अलग होते थे और वो एक टीम वर्क की तरह वर्क करते थे और वो ये चीज़ें बनाते थे। नेक्स्ट क्या है, taking over and doing their bits and finally the master artist putting the finishing touches. जो मास्टर होते थे, इसमें हेड होते थे, वो फिनिशिंग टच बाद में सबसे ज़्यादा उसको दिया करते थे। अब जानवर किसी और ने बना दिए, लैंडस्केप किसी और ने बना दी और वास्तुकला किसी और ने कर दी और कुछ और चीज़ें किसी और ने कर दी, मगर जो फाइनल वर्क होता था वो मास्टर फिनिशिंग टच जो है वो जो मेन हेड जो सर होते थे वो किया करते थे। अब क्या होता था, the scribe would write and verse in the space left for the one. क्या होता था, जो जगह छूट जाती थी, भाई मिनिएचर क्या था, आपकी आजकल के टाइप की मैन्यूस्क्रिप्ट और मिनिएचर क्या था, जैसे आजकल कॉमिक्स होती है तो कॉमिक्स में क्या होता है, पिक्चर भी बनी हुई होती है और उसमें लिखा भी होता है स्टोरी, तो वहाँ पे स्टोरी के लिए वो जगह छोड़ देते थे और स्टोरी जो है वो कोई और लिखता था, उसके लिखने वाले राइटर, छंद लिखने वाले, पद लिखने वाले जो होते थे वो कोई और होते थे और ड्राइंग और पेंटिंग करने वाले और होते थे। तो हमने ये पढ़ा कि उस टाइम पे कैसी पिक्चर थी, कैसा उसको बनाया गया था। अब जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, ये जो पिक्चर्स हम दिखा रहे हैं यहाँ पे, ये जो पिक्चर है ये आप देख रहे होंगे, ये पिक्चर जो ये पिक्चर बनी हुई है, है ना, ये पिक्चर जो है ये कोई बनाता है, यानी उसके लिए एक टीम वर्क होती थी, जिसमें यहाँ जो ये दिखाया गया है प्राकृतिक चित्रण जो बनाया गया है वो प्राकृतिक चित्रण कोई और बनाता था, ये फेस, ये लेडीज़, ये कोई और बनाता था, है ना, और यहाँ पर जो पिक्चर्स हैं ये कोई और बनाता था, और जो ये कलर आउटलाइन जो की गई है ये अलग थी, और जो इसमें नरेशन किया गया है या फिर कुछ लिखा गया है साइड्स में वो कोई और करता था, यानी एक पूरा टीम वर्क होता था। अब इसके लिए जो ब्रश यूज़ होता था वो ब्रश जो था वो स्क्विरल और कैमल के जो वो थे ब्रिसल्स जो बनते थे उसके, वो उनके जो रोए होते थे उनके या उनके जो बाल होते थे वो उनसे बनाया जाता था। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे थीम ऑफ पेंटिंग।